हेलो दोस्तों, वेलकम बैक। तो यहाँ पे दोस्तों हम चालू करने वाले हैं अपना एक नया course, जिस course का नाम होने वाला है learn google drive. तो दोस्तों google Drive आप भी यूज़ करते हैं, मैं भी यूज़ करता हूँ, लेकिन हम सबको ऐसा लगता है कि google Drive सिर्फ फाइल स्टोरेज के लिए होता है। ऐसा नहीं है दोस्तों, google Drive के अंदर बहुत सारे एडिशनल फंक्शन भी होते हैं। तो गाइस इस course में मैं आपको वही सब एडिशनल फंक्शन सिखाने वाला हूं कि आप google Drive को किस किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। डेफिनेटली दोस्तों इस course को कवर करने के बाद आपकी जो सोच है google Drive को लेके वो बदलने वाली है दोस्तों। तो चलिए इस course में मैं आपको बता देता हूं कि हम क्या-क्या सीखने वाले हैं। तो गाइस यहाँ पे एक लिस्ट मैंने बना के रखी है, आप कंप्लीटली देख सकते हैं। मैं कोई भी course लेके आता हूँ आपके लिए तो सबसे पहले उसका मैं प्रेजेंटेशन बनाता हूँ कि इस course में मेरे को लेवल बाय लेवल किस तरह से कवर करना है, कैसे कितनी आसानी से आप इसे सीख पाएँ, उस टाइप से मुझे आपको समझाना है दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों स्टार्ट करने वाले हैं सबसे पहले वो है google Drive को हम समझने वाले हैं कि google Drive आखिर होता क्या है। तो बहुत सारे लोगों को पता है दोस्तों google Drive क्या होता है, लेकिन ये course जैसा कि आपको मैंने बताया एकदम बेसिक से लेके एकदम एडवांस लेवल तक हम सीखने वाले हैं, तो उन सभी लोगों को हम साथ में लेके चलेंगे दोस्तों। तो सबसे पहले हम इसका बेसिक कवर करेंगे ताकि जिन लोगों को नहीं पता google Drive के बारे में उनको पता चले कि आखिर ये google Drive होता क्या है दोस्तों। तो स्टार्ट करेंगे दोस्तों हम google Drive की बेसिक इन्फॉर्मेशन से, उसके बाद उसे कैसे ओपन करते हैं, उसका जो यूजर इंटरफेस है वो कैसा होता है, किसी भी फाइल को आप कैसे अपलोड कर सकते हैं, उसे एडिट कैसे कर सकते हैं, या फिर उसे किसी और फॉर्मेट में कन्वर्ट कैसे कर सकते हैं, उसे वहाँ से डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। उसी के साथ दोस्तों आप फोल्डर के साथ कैसे वर्क कर सकते हैं, आप आ, किसी भी एक पर्टिकुलर फाइल को किसी एक ग्रुपिंग में कैसे कर सकते हैं, उसे शेयर आप कैसे कर सकते हैं अपने किसी दोस्त के साथ। हो सकता है आपका कोई दोस्त किसी और स्टेट में हो या किसी और कंट्री में हो, उसे आपको फाइल भेजनी हो तो कैसे भेज सकते हैं। तो सब कुछ दोस्तों मैं इस course में आपको सिखाने वाला हूं। एंड साथ ही में दोस्तों आपको मैं सिखाने वाला हूं कुछ ऐसे तरीके, कुछ ऐसे ट्रिक जो आज से पहले आपने google Drive में कभी परफॉर्म नहीं किए होंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं हम आपको इस course के अंदर। एंड एक और बात दोस्तों, इस course का मैं इस पर पर्सनल सर्टिफिकेट नहीं देने वाला हूं, यह course कंप्लीटली आपके लिए फ्री होने वाला है। लेकिन अगर आपको ये सर्टिफिकेट चाहिए तो ये सेम course मैंने यूडमी पे भी अपलोड किया है, आप वहां पे जाके उसे परचेज करके वहां से आप उसे सर्टिफिकेट गेन कर सकते हैं दोस्तों। तो डेफिनेटली दोस्तों अगर आप इसे यूट्यूब पे देख रहे हैं तो ये course आपके लिए फ्री होने वाला है। अगर आप यूडमी पे देख रहे हैं तो इसके एक नॉमिनल चार्ज है, लेकिन इस चार्ज को पे करने के बाद आपको यहाँ से एक सर्टिफिकेट मिलने वाला है दोस्तों। तो चलिए हम शुरू करते हैं अपना course, आपसे मिलते हैं हमारे course के अंदर।